हेलो, आज हम कंपाउंड Microscope के बारे में चर्चा कर रहे हैं। हमने पहले सिंपल Microscope के बारे में पढ़ा है कि सिंपल Microscope कैसे ऑब्जेक्ट की इमेज को बड़ा करके हमें देता है। मैं इस क्लिप में आपको ये बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि आखिर कंपाउंड Microscope सिंपल Microscope से कितना अलग है और अलग है तो उसमें क्या चीज़ अलग है। बहुत सिंपल सी चीज़ मैं आपको इसमें यहाँ बता रहा हूँ कि सिंपल Microscope की जब हम बात करते हैं तो सिंपल Microscope का एक लिमिटेशन होता है, वो एक ऑब्जेक्ट का साइज लिमिट तक बड़ा करके हमें दे सकता है। यदि हमें इस Microscope से ऑब्जेक्ट का साइज बड़ा करना है तब हम क्या करते हैं, कंपाउंड Microscope की बात करते हैं। अर्थात कंपाउंड Microscope में हम एक लेंस का और प्रयोग करके इस, इसी ऑब्जेक्ट का बड़ा इमेज प्राप्त कर सकते हैं। वो मैं आपको इस क्लिप में दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ और इसमें आपको किस तरह से बड़ी आसानी से कंपाउंड Microscope का डायग्राम ड्रॉ किया जाता है उसकी भी इंफॉर्मेशन दे रहा हूँ। देखिए, स्क्रीन पर हमारे पास दो फिगर हैं, हम इन दोनों फिगर पर बात करें। ये पहला फिगर सिंपल Microscope का है और दूसरा फिगर कंपाउंड Microscope का है। इस सिंपल Microscope की पहले हम बात कर लें कि आखिर सिंपल Microscope में है क्या और हमें कंपाउंड की ज़रूरत क्यों पड़ी। सिंपल Microscope का कॉन्सेप्ट जैसा कि आप लोगों को पता है ही कि ए बी वस्तु ऑब्जेक्ट यानी फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में यदि रखा हो तो उसका मैग्नीफाइड इमेज हमें प्राप्त हो जाता है ए डैश बी डैश पर। हम यहाँ ये चाहते हैं कि इस ए बी का और मैग्नीफाइड इमेज हम प्राप्त कर लें, लेकिन इस कॉन्वेक्स लेंस यानी कि सिंपल Microscope की एक लिमिटेशन होती है, उससे ज़्यादा उसका मैग्निफिकेशन वो नहीं कर सकता। अब जब वो मैग्निफिकेशन ज़्यादा नहीं कर सकता है और हमें उस ऑब्जेक्ट का मैग्निफिकेशन बढ़ाना है तो निश्चित रूप से हमें कुछ और काम करना पड़ता है। क्या कर सकते हैं हम पहले यहाँ विचार करें तो देखिए, बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि इस लेंस की एक लिमिट है कि वो इस ए बी का इतना बड़ा इमेज दे सकता है। इन्हें लगभग अगर अपन यहाँ पर माने तो देखिए ये इतना बड़ा आपका इमेज ऑब्जेक्ट का साइज है, इसने इसका बढ़ा दिया, मतलब ये मान के चलें कि अगर ये 2 सेंटीमीटर है तो उसने 6 सेंटीमीटर कर दिया फॉर एग्जांपल। अब मतलब ये हो गया कि ये 3 टाइम्स इसने इस इमेज को बड़ा कर दिया। अब इसी कॉन्सेप्ट के आधार पर यदि मैं इसकी इमेज को बढ़ाना चाहूँ तो क्या मैं कर सकता हूं कि मैं किसी तरह से ये जो 2 सेंटीमीटर का ऑब्जेक्ट मेरे पास था इसको मैं 4 सेंटीमीटर दे दूं इसको। अगर इसको मैं 4 सेंटीमीटर का साइज का ऑब्जेक्ट दूंगा तो इसका नेचर है कि ये इसको 3 टाइम्स बड़ा करता है, तो ये 12 सेंटीमीटर हो गया, बन गया आपके पास डबल इमेज।
यानी ये मैग्निफिकेशन हमने बढ़ा दिया। लेकिन चूँकि इसकी लिमिट थी कि ये तो इसको ए बी को इतना ही बड़ा कर सकता है। अब मैंने अभी आपसे कहा कि मैंने इस ए बी को कितना कर दिया, डबल कर दिया। अब डबल कैसे किया? तो डबल करने के लिए मैं इसी ऑब्जेक्ट की एक इमेज बनाऊँगा एक दूसरे लेंस से, जो इसकी बड़ी इमेज हमें देगा, और उस बड़ी इमेज को हम यहीं पर रखेंगे तो ये लेंस इसका और बड़ा इमेज दे देगा। और यही कॉन्सेप्ट है आपका कंपाउंड Microscope का। अब देखिए हम कंपाउंड पर आ जाएँ। कंपाउंड क्या कह रहा है? ये अब एक लेंस है हमारा। इस लेंस के सामने हमने देखिए लगभग इसी साइज का एक इमेज रख, ऑब्जेक्ट रख दिया है ए बी। अब इस ऑब्जेक्ट का पोजीशन हमने सेट यहाँ किया है एफ, और यहाँ पर इतना ही डिस्टेंस और मेजर कर लेंगे तो ये एक एफ और यहाँ आ जाएगा, मतलब यहाँ से यहाँ तक की दूरी हो गई आपकी टू एफ। तो ये टू एफ और एफ के बीच में जब भी हम ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो ये कॉन्वेक्स लेंस जो है इसका बड़ा इमेज हमें देता है। ये इसका रूल है, एक नियम है। अब वही नियम के आधार पर देखिए इस ए डैश बी डैश को आप यहाँ पर, तो इस ए बी का इमेज आपको ए डैश बी डैश के रूप में मिल गया और जो इस ए बी की साइज से बड़ा है। अब ये बड़े साइज का इमेज इस दूसरे लेंस को मैंने दे दिया, इसके लिए ये ऑब्जेक्ट हो गया, और इसके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में जब ये ऑब्जेक्ट रखा है तो सिंपल Microscope का जो प्रिंसिपल कहता है उसके आधार पर इसका इमेज कहाँ बन गया, A double dash B double dash पर। तो यहाँ देखिए इन दोनों फिगर्स को मैंने कंपेयर करने के लिए आप मान सकते हैं कि इस ए बी का साइज और इसमें ए बी का साइज लगभग बराबर है, लेकिन इस लेंस ने इसका image A dash B dash के रूप में दिया और इन दोनों लेंसों के कॉम्बिनेशन ने इसका image A double dash B double dash के रूप में हमें दे दिया। यानी कंपाउंड Microscope ने उसी साइज के ऑब्जेक्ट का मैग्निफिकेशन और बढ़ा दिया, उसका साइज बढ़ा दिया, उसके प्रतिबिंब का आकार उसने बढ़ा दिया, और यही होता है कंपाउंड Microscope में। अब इस कंपाउंड Microscope में ये जो पहला लेंस है इसको हमने ऑब्जेक्टिव कहा है, अभिदृश्यक है, इसलिए इसे कहा गया है अभिदृश्यक या ऑब्जेक्टिव क्योंकि ये ऑब्जेक्ट के सामने की तरफ है। दूसरा लेंस इसको हमने आईपीस कहा है या नेत्रिका कहा है क्योंकि ये नेत्र की तरफ है। एक चीज और यहां गौर करिए कि इसका साइज और इसके साइज में डिफरेंस है। ऑब्जेक्टिव लेंस जो है उसका साइज छोटा होता है और आईपीस का साइज उसके कंपैरिजन में थोड़ा बड़ा होता है। ये कंपाउंड Microscope के कंस्ट्रक्शन में आपको याद रखना है।
अब हम चलते हैं कि ये जो इतना बड़ा डायग्राम हमारे सामने है, यदि इसको ऐसा ही ड्रा करने की बजाय विधिवत तरीके से इसको ड्रा करना सीख लिया जाए तो मेरे ख्याल से इसकी हम प्रॉपर रचना भी सीख पाएंगे और इसका कार्य प्रणाली, इसकी वर्किंग क्या है वो भी हमें समझ में आएगी। अभी मैंने आपको इस डायग्राम में सिंपल Microscope और कंपाउंड Microscope में क्या डिफरेंस है उसकी इंफॉर्मेशन दी है। अब मैं आपको बता रहा हूं कि किस तरह से हम कंपाउंड Microscope का डायग्राम ड्रॉ करें ताकि डायग्राम ड्रॉ करने में कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं हो और उसकी वर्किंग भी हमें समझ में आ जाए। इस कंपाउंड Microscope के लिए हम दो टुकड़े कर देंगे। हमारे पास चूंकि इसमें दो लेंसेज हैं तो हम दोनों लेंस के अलग-अलग डायग्राम्स ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव लेंस अभिदृश्यक के लिए हम डायग्राम ड्रॉ करते हैं। यह ऑब्जेक्ट आपका फोकस और इधर भी अगर एक फोकस माना जाए तो इस टू एफ और एफ के बीच में रखा है और नियमों के आधार पर इसका प्रतिबिंब जो बनेगा वो बन जाएगा आपका ए डैश बी डैश पर। देखिए बना है, parallel to the principal axis light ray जाएगी, वो फोकस से पास आउट हो जाएगी, ऑप्टिकल सेंटर से जाने वाली सीधी निकल जाएगी, जिस बिंदु पर मिली है उस पर ए डैश बी डैश इसका इमेज बन गया। ये पहला पार्ट हो गया आपका कंपाउंड Microscope का, यानी इस ऑब्जेक्टिव लेंस ने इस वस्तु को बड़ा बना दिया, इसका बड़ा इमेज हमें दे दिया। अब हम इस पहले वाले पार्ट को भूल जाते हैं। अब हमारे सामने दूसरा केवल एक ऑब्जेक्ट बच गया है ए डैश बी डैश। अब इस ए डैश बी डैश की पोजीशन यदि दूसरे वाले लेंस जो आंख की तरफ है उसके फोकस और ऑप्टिकल सेंटर के बीच में हो तो वही नियमों के आधार पर जब दो प्रकाश की किरणें एक पैरेलल गई है वो फोकस से जा रही है, दूसरी ऑप्टिकल सेंटर से जा रही है, दोनों कहीं इधर नहीं मिलने वाली हैं, इनको हम पीछे की तरफ जब एक्सटेंड करेंगे तो जिस पॉइंट पर ये मिलती है वहाँ पर हमें इमेज मिल जाता है A double dash B double dash. तो देखिए ये दूसरा पार्ट हो गया कंपाउंड Microscope का और ये वही सिंपल Microscope का ही एक पार्ट है। देखिए पूरा सिंपल Microscope है आपके पास। अब ये दूसरा पार्ट है। अब हम इन दोनों पॉइंट पार्ट्स को जो है कंबाइन करते हैं और क्या पोजीशन बनती देखते हैं। देखिए जैसे ही मैंने दोनों पार्ट्स को कंबाइन कर दिया, ये पूरी पिक्चर आपको क्लियर हो गई कि ये पहला पार्ट है ऑब्जेक्टिव लेंस का। इस ऑब्जेक्टिव लेंस ने वस्तु के इमेज को बड़ा बनाया है और दूसरा हमारे पास आईपीस का पार्ट है, उस आईपीस ने सिंपल Microscope की तरह इस ऑब्जेक्ट का और बड़ा इमेज हमें दे दिया। और इस तरह से हम कंपाउंड Microscope का डायग्राम बड़ी आसानी से याद रख सकते हैं और उसके अंदर कैसे प्रतिबिंब की रचना हो रही है वो भी सीख सकते हैं। बहुत आसान तरीके से यदि इसको याद रखना हो तो हम इस पूरी फंक्शनिंग को इन चार लाइनों के माध्यम से याद भी रख सकते हैं। देखिए अभिदृश्यक यानी ऑब्जेक्टिव, ये ऑब्जेक्ट ए बी का बड़ा प्रतिबिंब ए डैश बी डैश पर बनाता है। ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, इस ए बी का बड़ा प्रतिबिंब ए डैश बी डैश पर बनाया और ये जो ए डैश बी डैश पर बना है ये नेत्रिका के लिए वस्तु का यानी कि ऑब्जेक्ट का कार्य करता है और यदि इसकी पोजीशन फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में होती है तो इसका सीधा और बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त होता है, जो हमें इस फिगर में A double dash B double dash पर प्राप्त हो रहा है।
पूरा विश्वास है आपने इस क्लिप को देखा और इस क्लिप में सिंपल माइक्रोस्कोप से हम कैसे कंपाउंड माइक्रोस्कोप पर आए और कंपाउंड माइक्रोस्कोप में किस तरह से हमने डायग्राम को ड्रॉ किया, आपने अच्छी तरह से समझ लिया होगा, इसको जान गए होंगे। अब मैं आपको अगली क्लिप में बिल्कुल इसी तरह से जो टेलीस्कोप्स हमारे होते हैं उन टेलीस्कोप्स के डायग्राम कैसे ड्रॉ किए जाते हैं और टेलीस्कोप की वर्किंग कैसी होगी वो भी समझाने का प्रयास करूंगा। आप इसका अगला वीडियो ज़रूर देखें। Thank you.